आज हम करने वाले हैं एल्डोल कंडेंसेशन पिछली बार हमने किया था बेस केटलाइस्ट इस बार हम करेंगे एसिड केटलाइस्ट तो इसमें एसिड केटलिस्ट की तोर पर काम करेंगा कि कंडिशन बही रहेंगी अल्फा हैड्रोजन का होना वहाँ पर जरूरी है और कम से कम दो अल्फा हैड्रोजन हमारे पास होने चाहिए एसिड हमारे पास होगा इस केटल में हम एच्छी एल ले सकते हैं वे इकन ओल्सो टेक सल्फियोरिक एसिड एटसेटर तो अब इसमें इस एसिड केटलाइजड के पिसकलियां अगर बात करें तो रोल क्या है इसका एसिड का यहाँ पहला कि जो यह वारे पास कार्बोनिल ग्रूप होगा उसे यह बना देगा मोर इलेक्ट्रोफिलिक जिससे नुक्लियोफिलिक अटेक इजी हो जाएगा दूसरा जो इसमें ओवेच होगा उसे रिमूव करने में इजीनेस होगी हमें और तीसरा कीटो इनॉल इंटर कनवर्जन जो होगा वो फास्ट हो जाएगा जिससे हमारे पार स्टेबिलिटी बनेगी तो चलिए शुरू करते हैं पहले मैं एक सिंपल रियक्शन लिख देता हूं उसके बाद हम लिखेंगे उसका मेकानिजम भी तो मैं फिर से लेट से यहाँ पर ले रहा हूं इथेनल इसमें हमने एसिड डाल दिया ध्यान रखे एसिड यहाँ पर कैटलिस्ट का काम करेगा सिरफ और हमारे पास बन जाता है एलिडोल प्रोड़क्ट और जब हम इसको हीट करेंगे तो वोटर रिमोव हो जाएगा और हमारे पास बच जाएगा अलफा बीटा अनसैचुरेटिड कार्बोनिल कमपांड अलफा बीटा अनसैचुरेटिड कार्बोनिल कमपांड तो चलिए इसका मेकानिजम ट्राइ करते हैं हमें एक बार तो स्टेप वन हमारे पास होगा प्रोटोनेशन और अक्सीजन और कार्बोनिल बाई एसेड तो मेरे पास प्रेजेंट है कार्बोनिल कमपांड यानि कि इसमें इथेनल है और एसेड एसेड एसेल है तो यह जो लोन पे राउक्सीजन पे देट बिल अटेक ओन दी हाइड्रोजन और दिस विल ब्रेक और देट विल ब्रेशिबल स्टेप तो हमें क्या मिलेगा CH3 CH डबल बॉर्ड ओ H पॉसितिव प्लस में CL नेगेटिव विल बी देव तो यहाँ बनेगा हमारे पास एक इंटरमेडियेट स्टेप टू विल बी एब्स्ट्रेक्शन ओफ अल्फा हैड्रोजन बाइ याने की जो हमारे पास यह ग्रूप बना है उसका जो अल्फा हैड्रोजन हो का देट विल बी बस्ट्रेक्टिट बाइदी कॉंचुगेड बेस ओफ एसीड इन दिस केस इस एल नेगेटिव सो वाट दो वी गेट वी गेट दिस थिंग और दो लोब लोब वी गेट इन दिस भी यह लेट इन दोब हेट इन दो तो अब बाइव लोगेट वी जो जु़। भंगेट झैंट थिंगेट रिए so let me call that A that A will attack on this intermediate that we have found A will attack on this intermediate how? let's see here so this will come down this will attack on that and it goes like this so that forms again CH2 C OH H and CH3 remember that another molecule of this LTI is also protonated by the HCl here so that says we still have Cl negative around in this solution because first molecule of HCl was consumed in this and then it was regenerated again as we can see in this case and we have forgotten to write but it was regenerated and that regeneration of acid again protonates the other carbonyl compound which then takes part in the step number 3 and Cl negative was removed again as it was in the first step as it was in the first step that now Cl negative will abstract H from this and we get now there will be abstraction of H abstraction of H by Cl negative from protonated aldol product and we get this thing plus HCl is formed again I am repeating that part here in this mechanism HCl is catalyst here and this is the reactant first O lone pair takes the C H from the HCl and Cl negative is removed so this step again happens when the step 2 occurs completely because HCl is regenerated again and that reformation of this species is right here will take part in the third step ok and then step 5 that is dehydration so what we do we have this product right here we will heat that water will be removed and at last we get our desired product that is alpha beta unsaturated hydrocarbon so that was your acid catalyzed aldol condensation I hope you get it if you get any doubt you can ask me in the comments thank you stay healthy be safe down I'm never too I'm never